सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू ज़रूर कर सकता है। तो कभी भी हार मत मानिए और हमेशा कोशिश करते रहिए, सफलता आपके कदमों में होगी। तो इस विचार के साथ आज शुरू करेंगे हम अपना टॉपिक जो कि हिंदी का है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ये ऐसा टॉपिक है जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है, अगर आपके एग्ज़ाम में हिंदी आएगी तो एक या दो नंबर का ये टॉपिक हमेशा आता है। तो पढ़ते हैं आज के टॉपिक को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। पहला प्रश्न है, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को क्या कहते हैं? अनामी, अनामिका, अनीमिका या अनामिका। तो मध्यमा और कनिष्ठिका के बीच की जो उंगली होती है वो कहलाती है आपकी अनामिका। डी ऑप्शन इसका सही होगा। एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। देखिए जो भी प्रश्न है ये सभी किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, जिसके पेट में माँ ने रस्सी बांधी हो उसे कहते हैं दामाद, दामाद इतर, दाम या दामोदर। तो जिसके पेट में माँ ने रस्सी बांधी होती है उसे कहा जाता है क्या? दामोदर कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? दामोदर कहते हैं। आपका डी ऑप्शन इसमें सही होगा। एग्जाम में ये भी काफ़ी बार पूछा गया है। पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है, अनुचर, अनुगामी, अनुवर्ती या आपका अनुगमनीय। तो पीछे पीछे चलने वाले के लिए जो शब्द है वो है अनुगामी। बी ऑप्शन आपका सही होगा। जिसकी कोई कीमत ना हो सके वाक्यांश के लिए शब्द है कीमती, बहुमूल्य, अमूल्य या इनमें से कोई नहीं। तो जिसकी कोई कीमत ना हो वो होता है आपका अमूल्य। सी ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। अगला प्रश्न है, थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है मितव्ययी, मिताहारी, मितव्यय, मितहरीन, मितहारीन। तो थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला क्या कहलाता है आपका? मिताहारी, मिताहारी। ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही होगा। ये जो आपका है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार इसको एग्जाम में पूछा जाता है। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला कहलाता है शिष्य, विद्यार्थी, आश्रमवासी, अंतेवासी। तो गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला कहलाता है अंतेवासी।
जिसके हृदय पर आघात हुआ हो के लिए उपयुक्त शब्द है, ये होगा मर्माहत। ठीक है, मर्माहत होगा। सी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला है, जो अपने पद से हटाया गया हो, जो अपने पद से हटाया गया हो के लिए उपयुक्त शब्द होगा पदभ्रष्ट, पदावनत, पदानुगत, पदच्युत। तो जो अपने पद से हटाया जाता है वो होता है पदच्युत। आपका डी ऑप्शन इसमें सही होगा। देखिए, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द ऐसा टॉपिक है हर एग्जाम में पूछा जाता है जिसमें हिंदी पूछी जाती है। ठीक है, तो टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि सरल टॉपिक होते हुए आप लोग गलतियां कराते हैं। आप सोचते हैं कि मुझे तो ये आता ही है, इसकी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन रिवीजन करते रहेंगे तो आपकी गलतियां कभी नहीं होंगी। अगला प्रश्न है, जिसे किसी वस्तु की स्पृहा ना हो, यानी जिसे किसे जिसे किसी भी वस्तु की इच्छा ना हो तो वो क्या कहलाता है? निष्प्रह, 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 निष्प्रहीन। तो जिसे किसी वस्तु की इच्छा ना हो ये होगा निष्प्रह। आपका सी ऑप्शन इसमें सही होगा। जिसकी कोई, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो, प्रत्याशित, अप्रत्याशित, अप्रत्याशित या चौथा ऑप्शन सही होगा। तो इसका ऑप्शन आपका चौथा सही होगा क्योंकि वर्तनी के अनुसार से यही सही है, जिसकी पूर्व में आशा ना हो, अप्रत्याशित। पति युक्ता स्त्री के लिए एक शब्द होगा, पति युक्ता स्त्री के लिए एक शब्द होगा, ये होगा सधवा। ठीक है, ये अंक की बिंदी नहीं लगेगी, सधवा होता है। यानी पति युक्ता स्त्री जिसका पति जो है उसके साथ हो सधवा, और अगर नहीं हो तो विधवा। झगड़ा लगाने वाला मनुष्य एक शब्द में कहा जाएगा, शकुनी, जयचंद, विभीषण, नारद। तो कौन सा होगा? नारद। महल के भीतरी भाग को कहते हैं अंतपुरा, गृह गर्भ, गर्भगृह, भीतरी तल, अंत्यज। तो महल के भीतरी भाग को कहते हैं अंतपुरा। बहुत अधिक बोलने वाला वक्ता, अधिवक्ता, प्रवक्ता या वाचाल। तो बहुत अधिक बोलने वाला होता है आपका वाचाल, बिल्कुल सही जवाब आपका। जिसका इलाज ना हो सके, जिसका इलाज ना हो सके इसके लिए शब्द होगा असाध्य, दुस्साध्य, साधनहीन, श्रम साध्य। तो जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए शब्द होगा असाध्य।
जिसको जीता ना जा सके, अजय, पराजय, अज्ञेय, दुर्जय। जिसको जीता ना जा सके उसके लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त होगा? तो आपका ऑप्शन सही होगा अजेय। ठीक है, जिसको जीता ना जा सके वो होता है अजेय। जिस स्त्री का पति जीवित हो, अभी मैंने बताया था, वो होता है सधवा। क्या होता है? सधवा। तो अगला प्रश्न है, जो छीड़ ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है अपार, अमित, अक्षय। एक होगा आपके लिए अक्षय, दूसरा होगा अनंत। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? जो छीड़ ना हो सके वो होता है आपका अक्षय। ठीक है, सी ऑप्शन इसमें सही होगा। जो सब कुछ जानता हो, अमिट, बहुज्ञ, ज्ञानी, सर्वज्ञ। जो सब कुछ जानता हो वो होता है आपका सर्वज्ञ। जिसके सिर पर चंद्रमा हो, क्या होगा उसके लिए उपयुक्त शब्द? वो होगा चंद्रशेखर, आपको पता ही है। जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए शब्द है मर्माहत, क्रूर, निर्मम, निर्दय। तो जिसके हृदय में ममता नहीं है वो होता है आपका निर्मम। क्या होता है? निर्मम। तिलक लगाने में, तिलक लगाने में किस अन्न का प्रयोग होता है? गेहूं, जौ, अक्षत, उड़द। तो तिलक लगाने में प्रयोग होता है अक्षत का। ठीक है, बिना टूटा हुआ अन्न जो होता है उसे तिलक में, तिलक लगाने में प्रयोग किया जाता है। जिसका जन्म छोटी अर्थात निचले वर्ण में हुआ हो उसके लिए शब्द है अंडज, अंत्यज, अछूत या शूद्र। चौथा आपका ये होगा शूद्र। तो जिसका जन्म छोटी जात में हुआ हो वो होता है अंत्यज। अगला जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है, स्वल्पाहार, पथ्य, पाथेय या उपाहार। तो खाद्य सामग्री जो रास्ते में खाने के लिए, उपयोग करने के लिए, उपभोग करने के लिए दी जाती है, ये होती है पाथेय। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। ठीक है, आप लोग जो है गड़बड़ कर देते हैं। अगला भी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, आधी रात का समय क्या कहलाता है? ये कहलाता है निशीथ। आधी रात का समय जो है निशीथ कहलाता है। आंसर भी दिया गया है इसका डी होगा।
रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान कहा जाता है, क्या कहा जाता है? पृष्ठभूमि, मंच पृष्ठ, नेपथ्य, गुह्य मंच। तो रंग मंच के पर्दे के पीछे का जो स्थान है वो कहलाता है आपका नेपथ्य। सी ऑप्शन आपका सही होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए। अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, हवन में जलाने वाली लकड़ी कहलाती है। हवन सामग्री, शुष्क काष्ठ, वन काष्ठ या समिधा। तो हवन में जलाने के लिए जो प्रयुक्त होने वाली लकड़ी है वो क्या होती है? वो होती है आपकी समिधा। ठीक है, I think आपको समझ में आ गया होगा, डी ऑप्शन इसका सही है। दिशाएं ही जिसका वस्त्र है, दिशाएं ही जिनका वस्त्र है कहलाता है, तो दिशाएं ही जिनका वस्त्र है वो कहलाता है दिगंबर। क्या कहलाता है? दिगंबर। अगला प्रश्न है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, कन्या पुत्र, अवैध पुत्र, कानिन, कुमारी सुत। तो जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, कौन सा ऑप्शन सही होगा आप लोग कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, अभी बताएंगे आप लोग कमेंट करके, फटाफट बताइए कमेंट करके। इसके बाद लास्ट वाला प्रश्न है उसको देखते हैं, उसके बाद मैं इसका आंसर बताऊंगा आपको। तो प्रश्न है लास्ट हमारा, पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द है दावाग्नि, बड़वाग्नि, मंदाग्नि, जठराग्नि। तो पेट में जो अग्नि होती है वो होती है जठराग्नि। जठर माने होता है पेट, तो पेट की अग्नि होती है आपकी जठराग्नि। ठीक है, इसी प्रकार से आज के हमारे जो तीस प्रश्न थे महत्वपूर्ण थे और आपके लिए एग्जाम में आने की संभावना रखते हैं। देखिए, मैं छोटे-छोटे वीडियो बनाता हूँ और आपका ज़्यादा समय नहीं लेता हूँ, और क्योंकि कम पढ़े अच्छा पढ़े, मेरा उद्देश्य यही रहता है। ये नहीं कि दस प्रश्नों को समझाने में मैं एक घंटा निकाल दूँ, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता है। बाकी जब थ्योरी पढ़ाता हूँ तो थ्योरी के हिसाब से टाइम लेता हूँ, जब ऑब्जेक्टिव पढ़ाता हूँ तो ऑब्जेक्टिव के हिसाब से टाइम लेता हूँ। खैर, उनतीस वाला जो प्रश्न मैंने आपसे पूछा था उसका जवाब मैं अभी बता देता हूँ आपको कि जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो वो क्या होता है? वो होता है कानिन। ठीक है, I think आपने इसका जवाब सही दिया होगा। और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में इसी प्रकार के अन्य वीडियो में, मतलब इसके और भी पार्ट आएंगे क्योंकि तीस प्रश्नों से काम नहीं चलेगा, तो प्लेलिस्ट उसकी बना दी जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। सीडीपी बाल विकास पढ़ने के लिए अगर आप मुझसे जुड़े हुए हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.